चलिए इस वक्त की बड़ी खबर के और रूख करेंगे अजया चौटाला ज्रीन के लिए रवाना हो चुके हैं ज्रीन में आपको बता दे के वैठक करेंगे अजया चौटाला अब नया जंडा और नया डंडा होगा अज़ाद चोटाला का बयान सभी साथ ही बैट कर निनने करेंगे अज़ाद चोटाला ना ये बयाम दिया है सारे विधायक मेरे साथ हैं और मेरे साथ ही रहेंगे यहाँ पर अज़ाद चोटाला द्वारा बड़ी बाते कहीं गई है एक एक विकेट अपने आप गिरजवाएगी अज़ा चोटाला का बड़ा बयान यहाँ पर आया है पार्टी का नया नाम जन नायक लोग दल हो सकता है बड़ी खबर इस वक्त की आ रही है सब साथियों की राय से रखा ज़ाएगा पार्टी का नाम अज़ा चोटाला का यह बयान है इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे रहे हैं जीन के लिए रवाना हो चुके हैं अजा चौटाला और आपको बता दे कि आज जो है बड़ा फैसला यहाँ पर हो सकता है पार्टी का नाम गोशित करेंगे अजा चौटाला और सभी कारेकरता वहाँ उपस्तित होंगे इसी अजसी देखा ज़ा रहा है कि अजड़ा चौटाला को पार्टी से निश्कासित करने के बार एक एक कर जो तमाम कारेकरता है वो स्थीफा दे रहे हैं इसको लेकर यहाँ पर अजड़ा चौटाला का बयान आया है कि एक एक करके सभी विकेट गिर जाएंगे अनल यहाँ पर हरियाना राजनीती के लिए और इनेलों के लिए एक बड़ा दिन साबित हो सकता है आज एक इत्यासिक दिन साबित हो सकता है बिल्कुल आज जो अवे चुटाला ने चंडिगड में बैठक बुलाई है तो वहीं अजे चुटाला ने जीन में बैठक बुलाई गई है और आज का क्या कारिकरम रहेगा इस समय मेर साथ इनेलों के नेता भी जुड़ गए है जो गुरुगराम से पूर पार्षत रह चुक सason बिलाई है कारेकरताहूं कि इसमें किंते को मजबूत करने के लिए ल यहां मीटिंग होगी लग पार्टी का ईलान करने जा रहे हैं तो इससे इनलों को नुक्सान नहीं होगा क्या पार्टी में अनुशाशन इंटा बर्दास नहीं होगा चाहि कोई भी जी जो जीन में बैठा को बुलाई गई है वो गैर कनून है अगर उसमें जिस तरह के आपका कलेम किया गया है अगर वहां कोई आपके लोग जाते हैं कारे करता तो क्या उनक जैनने लोग दल का तो उसमें अनुशाशन इंटर्वए की जाएगी इस समय मेरे साथ और भी मजूध है कासीरा हैं जो काफी सीनियर नेता हैं इन एलो के इन से बात करते हैं कि इससे पार्टी को क्या नुक्सान होने वाला है और क्या पार्टी को को नुक्सान नहीं होगा आफको कईसे लगता है मजबूत होगी जहां प्रगारगा चुटाला वह मजबूत है पालटी कही नेता और कही कारेकरता और क्या विधयक अजए चुटाला के भी साथ हैं क्या लगता हुँ दोखेस पाट है जाल के बेकारर व मुझाल के नहिंहें आपने अभी बात सुनी है कि जो अभे चुटाला के समर्थक हैं और नेता हैं कारे करता हैं उन्होंने का है कि इस कदम से पार्टी मजभूत होगी और इसके साथ इन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया है कि जो भी कारे करता अजे चुटाला की बैठक में जाएगा और उसके खिलाब कारवाई की जाएगी इस्पर क्या कुछ कहना इन कारेकरता होगा अभी पूछ लेते हैं आप पार्टी से जुड़े हो और अजे चुटाला कह रहे हैं कि एक एक जो विकट है वो सारी गिर जाएगी तो क्या लगता है कि पार्टी कमजोर हो जाएगी क्या गिलकुल नहीं सब के सब पूरा हरियाना अधरिया चोधरी ओंपरकास चुटाला जी के साथ हैं उनकी नित्तरतों में काम करेगा और जो हमारे प्रिजिपक्षे नेता हैं क्या आपको नुक्सानी होगा जिस तरह अजे चुटाला आईलान कर रहे हैं कि सभी तूटके इधर आ जाएंगे एक एक करके जितने भी हैं विकट गिरा दिये जाएंगे यह आप भी देख रहे हूं आज तक पुरे हरियाने का रिकार्ड रहा है तो दिर बंसे लाल जी न कि अबे चुटाला के जितने भी समर्थक हैं वो कहते हैं कि जो भी फैसला लिया गया है उससे पार्टी और मजबूत होगी विदाइकों को बुलाया गया है और इसके साथ जो इनैलों से जुड़े पदादिकारी हैं उन को बुलाया गया है और इसी से अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ भीड कम रहने वाली है पार्टी की तरफ से जो यह का जा रहा है कि केवल बैठक बुलाई गई है यह ची बिल्कुल अजो क्या लगता है अपको क्या लगता है जो तरीके से जो स्थती नजर आ रही है साफ तोर पर देखा ज़ा रहा है कि दो गुटों में बच चुके है निलो और अब जो नुकसान है कही ना कहीं वो निलो को ही होगा तो इस पर कारेकरताओ का क्या कहना है जब किसे जानते है कि इस से क्या फैयदा होने वाला है और क्या नुक्सान होने वाला है इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी को इससे को नुक्षान नहीं होगा सब पार्टी जिन रात काम करेंगे पार्टी की सेव जाद मजबूत करेंगे जोद्रियों प्रकास चॉटाला की नेतरतों में सभी कार्टी एक जोटों काम करेंगे अठलवीर जी क्या नैना चुटाला के खलाब भी आज खारवाई की जा सकती है इस बारे में तो दिए ओम परकास चुटाला जी बताएंगे अभी आपने कारेकरताओं को सुना है वो कहते हैं कि पार्टी पहले से भी मजबूत होकर आएगी और जहां तक नैना चुटाला का वो है वो पार्टी के बड़े लीडर जो है वो बात्चित करेंगे या ओम परकास चुटाला इस पर प्रित किरिया देंगे इच्छी चले बहुत बहुत शुक्रे आपका तमाम जुआनकारी के लिए तो आपको बता दें कि लगातार जो पार्टी है उसमें खाई जो है वो लगातार गहरी होती नजर आ रही है लगातार तीखे तेवर नजर आ रहे हैं बार पलट वार कि आज वारा है यहाँ पर अजर चोटारा के अगर बात करें तो जीन की बैठक के लिए वहाँ पर वो निकल चुके हैं रवारा हो चुके हैं और बड़ी बाते उन्होंने बोली हैं उनका साफतर पर कहना है कि यहाँ पर सभी कारता जो हैं वो मेरे साथ हैं और यहाँ पर सभी के मर्दी से पार्टी का नाम रखा जाएगा नए पार्टी के नाम की घोशना करेंगे आज और बड़ा बयान यहाँ पर आज आया है अज़र चौटाला का उन्होंने साफ कह दिया है कि कारेकरता मेरे साथ हैं लोग मेरे साथ हैं और यहाँ पर अबै चौटाला के उपर कही ना कहीं तंच को सेवे नजर आया है और उनका साफ दोर पर कहना है कि एक एक करके सारे विकेट गिर जाएंगे यहाँ पर आपको बता दे कि लगातार निसकाशुन के बाद अज़र चौटाला को जब निसकाशुत किया गया पार्टी से उसके बाद कई कारेकरताओं ने पार्टी से सिफा दे दिया और अज़र चौटाला के साथ मिल गए इसकी घोशना भी कई कारेकरताओं ने कर दी है जोसे की साफ तोर पर इसी से प्रेरित होकर ये बयान का जा सकता है कि अज़ा चौटारा का सामने आया है जीन रवाना होने से पहले क्या कुछ का आया अज़ा चौटारा ने आई आई आपको सुनाते हैं वैसे मैंने आपको सुबही एक्स्प्लेइन कर दिया आप तो नया डंडा नया जंडा होगा और मिरने साथी सारे बैठ कर लिए तक सब कौन कौन से पता दिखा रही है वहाँ पूंचने के आपको में देले लिए आप जो होंगे वहाँ पर सारे बताएं जाएंगे सब के बा मत करो एक एक वीखिट अपने आप जिर जाएगी तो नया जंडा होगा है लोग सल इस तरह की बात है क्या मानके चले यही नाम होगा पार्टी का सब साब साब कि उसे रहा हर्याना की एक ऐसी पार्टी जो अपने दबदवे अपनी रुतुबे के लिए जवानी जाती थी अब इस तरह से फूट उसमें पढ़ गई है जो देखने लायक है आपको बता दे के भाईयों को दोनों भाईयों को रामलखन की जोड़ी का आ जाता था एक भाई जुसने पिता और पार्टी के कारकरताओं के लिए कारवास चुना तो वहीं दूसरा भाई जुसने उसके क कारवास जुआने के बाद पार्टी को संभाला और अब उसके बाद इस तरह की स्थिती जो नजर आ रही है पार्टी की वह वाकई चुनता जनक है और यहाँ पर ओम प्रकाश चुटाला की अगर बात करें तो वह चाकर भी कुछ नहीं कर सकते इस वक्त ऐसी स्थिती बनी ह हुई है चले सिदा जीन चलते हैं जहां से हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे संभालता महेश महेश किस तरह से भीड़ आप देख पा रहे हैं वहाँ पर क्या लगता है आपको भीड़ को देखके कितने समर्ट तक जुटे हैं महेश कि आपको वाज आ रही है तो तक्नीकी खराबी के चलते हैं हमारे संपर्क नहीं हो पा रहा है समवादाता से हम संपर्क करने की कोशिश करेंगे और लगतार आपको अपडेट्स देंगे कि क्या कुछ हो रहा है आपको बता रहे कि पूर यहां तस्वीरें यह बया कर रही है कि आजे सिंग चौटाला के समर्टक पूरे आजयाना प्रदेश के अब यहां पोचने शुरू हो चुके हैं इसके अलावा जो इनेलो समर्टक आजे सिंग समर्थक जो विधायक है वो भी इसी मज़पर नसराएंगे तीन बज़े का बत रहेगा जब इस बंच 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 तमाम नेता हर्याना में एक अलग राजनेतिक दल के उड़े को लेकर एक नई पार्टी के गठन और को लेकर आधिकारी गोष्णा करने का काम करेंगे इसी मत से जन्मा एक सेवा तल एक नए दल के रूप में उगर कर सा पर दिखाने की कोशिश करें कि आखिर जितने तादाद में अभी तक लोग पहुंच पाए हैं यह तस्मिरों आप देखिए कि तरीके से लोग यहां पर जिनकी नेविलाल ग्राउन में पहुंचने शुरू हुए बहुत थोड़ी तारियां यहां पर की गई है रैली के लि जैसा योजन नहीं किया गया इसी वज़े से बहुत जादा तयारियां यहां पर नहीं कि गई हैं बहुत बड़े मैदान का चिनाओ भी यहां पर नहीं किया गया है छोटी सी जगह है यह तेविलाल जो ग्राउंड है छोटी सी जगह आप इसे कह सकते हैं और इसी जगह पर यहाँ एक शक्ती प्रिदर्शन अजय सिंग चोटाला की तरफ से किया जा रहा है एक बज़े का वक्त रहेगा जब दीप पैलेस के अंदर एक बंध हॉल में मीटिंग रखने का काम पार्टी की जरूरत क्यों पड़ी और कारेकरताओं को इस खुले मैदान में बताएंगे की सालक पार्टी की जरूरत क्यों पड़ी जे बिल्कुल महीश कि आपको जियानकारी आपको मिल पा रही है जो नई पार्टी गोशित करेंगे उसका नाम क्या कुछ रखने वाले हैं जचाटाला तिकी इस तरीके से हम अपने दर्श्टों को लगातार इस अंदर में बताते रहे हैं कि जननायक सेवा दल ही इस नई पार्टी का नाम हो सकता है क्योंकि जननायक चोधरी देविलाल के नाम के साथ जुड़ता है और जननायक के नाम को जाहिर करने के साथ ही चोधरी देविलाल की छवी हर्याना के लोगों के जहन में उभरती है और यहीं वज़ा है कि जन्नायक सेवा दल का इस्तेमाल ही यहाँ पर आजय सिंग चोटाला की नई पार्टी के नाम के रूप में किया जा सकता है चोधरी देविलाल की विचार धारा से जुड़कर आगे बढ़ने की बात यहाँ पर आजय सिंग और उनका पूरा परिवार कर रहा है ऐसे में साफ तोर से जन्नायक सेवा दल ही इस अलग राजनितिक दल का नाम हो सकता है हराकी 3-4 बजे का बस रहेगा जब जो आधिकारी गोषणा है वो अजय सिंग चोटाला की तरशा कर दी गई है यहाँ सूत्री यही कहते है कि जन्नायक सेवा दल के आसपासी या फिर इसी नाम को फाइनल करने का काम अजय सिंग चोटाला करेंगे, इसी नाम से आजयाना की राजनीती में आगे बढ़ने का काम अजय सिंग चोटाला, दिगविजय, दुशंद और नेना चोटाला करेंगे जे महेंश हम आपसे जानकारी लेते रहेंगे तो आपको बता दे किस तरह से आज अतिहासक फैसला यहां पर लेने जुआ रहे हैं जाजय चोटाला अपनी अलग पार्टी बनाने जुआ रहे हैं और साफ तोर पर उन्होंने कह दिया है कि यहां पर जो करिकरता हैं वो मेरे साथ हैं और एक एक करके जो विकेट हैं वो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा अब है चौटाला पर उन्होंने तीखा तंज जो है वो खसा है आपको हम जिन्द की तस्विरे दिखा रहते हैं जो हाँ पर कारेकरता जो हैं तमाम वो इकटा हुए हैं वहाँ पर क इस सरे के से जो उत्सा है वो नजर आ रहता कारेकरताओं में और आपको बता दे के तीन बज़े के करीब जो है यह बैठक है उसको शुरू किया जाएगा और आज है चौटाला संबोधित करेंगे तो वहीं चंडिगर के अगर बात करें तो चंडिगर में अभै चौटाला अपनी बैठक उन्होंने बुराई है